वीदा पीपल हम भारत के लोग पिछले करीब 7-8 साल से एक नया काम मिला है जो भारत के SC, ST, OBC के लोग हैं उनके नेताओं के लिए सम्मिधान बचाने का उससे पहले उनको जो काम मिला हुआ था जो ग्लोबलाइजेसन है जिसमें प्राइविटेजेसन हो रहा है वो सारी चीजन जो प्राइविटेजेसन हो रही है उससे लड़ने का, उससे बचाने का उससे पहले उनको एक काम मिला था आरेशन का पूरा हिस्सा लेने का, पूरा बचाने का तो ये प्राइविटेजेसन में आरेशन की बात चली तो दो काम उनके एक साथ हो गए उससे पहले उनको हिस्सा मिला कि हमारे साथ में बहुत जादा जातियां होती हैं, पताना होती हैं, उसके लिए वो लड़ते थे, ये काम लगाता लगाता और उनको मिलते रहते हैं, क्योंकि उन्हें काम करनी की आदत है, तो कोई ना कोई काम उनको मिलते रहे जी, मगर काम देता कौन है, इसका उन्हें कभ साल से सम्विधान को बचाने का इसमें सब लोग लगे पड़े हैं और पूरी ताकस से पूरी महनस से पूरी इमानदारी से लगे पड़े हैं कुछ लोगोंने तो सम्विधान की कौपियां बाटनी सुरू की हैं वो सम्विधान लगातार बाट रहे हैं चबा चबा कर नाम ल प्रियम्बर बाट रहे हैं, कुछ को काम मिला है कि वो सम्विधान का प्रियम्बर पड़ रहे हैं, जो कुछ जादा इंट्रिक्शल हैं, पड़े लिखे जादा हैं, डॉक्टर हैं, प्रॉफिसर हैं, इस टाइप के जो लोग हैं, उन्होंने बाकाइदा सम्विधान की पार बचारों तरफ लिएसा कि बचाने की ऐसे चिल भाइत में चल लए जैसा कि आृषरल को बचाने की चलती थी जैसा कि कम्पनियों को सरकारी नौक्जयों को बचाने ही चलती थी जैसा कि अपनी मगर सम्विधान पस्ता कैसे है इसकी जानकारी कोई लेने को त्यार नहीं है। कैसे सम्विधान बचा। सम्विधान में एक पेज था जिस पे लिखा हुआ था कि ये एक्टोशिटी जो एक्ट है ये सिल्ल कास्ट को बचाएगा। और सिल्ल कास्ट में जब भी कोई अत्याचार होगा तो ये एक्ट के अनुसार उनकी FIR होगी और उस FIR में ये ये फायदा होगा जिससे के लोग उन पे अत्याचार करने से ढखते थे रूखते थे। तो गॉर्मेंट ने उस SCFT Act को Null and Void कर दिया, खतम कर दिया। तो समिधान में से वो पेच चला गया, यानि समिधान में से वो खतम कर दिया गया, समिधान इकतर से उसके लिए वो खतम हो गया। कह सकते हैं कि समिधान थोड़ा सा खतम हो गया। तो नेताओं को आना चाहिए था, कि भही इसको बचाना चाहिए, मगर नेता नहीं आये। क्याई संग्ठम ने तो बागयता लिखके मने भी कर दिया, कि हम इस आंदुर में भाग नहीं लेंगे, हमें ये नहीं बचाना है। तो जनता सलक पे आ गई, तो लोग सलक पे आ गई, तो दो अपैल 18 को लोग सलक पे आये, आधे दिन के लिए आये थे। और वो जो पेज जो सम्विधान से निकाल के फार दिया था, वो कुछ दिन बाद सम्विधान में फिर चपका दिया। और वो सम्विधान का वो पेज बच गया तो ये पता चला कि सम्विधान बचाने के लिए लोगों को इखटा होना है अगर लोग इखटे हो जाते हैं तो जो कानून सम्विधान में से निकाले गए हैं वो जुड़ सकते हैं जो नहीं माने गए हैं वो माने जा सकते हैं और जो और जोड़े जाने हैं वो जोड़ सकते हैं अगर लोग चाहें तो तब ये पता चला कि सम्विधान की जो सकती है वो सम्विधान को पढ़ने में नहीं है वो सम्विधान को बांटने में नहीं है वो लोगों के इखटे होने में है यानि कि सम्विधान की सकती लोगों से नहीं है, उसको बाटने से नहीं है, उसको रटने से नहीं है, उसका सोर मचाने से नहीं है, लोग अगर इखटे हो जाएंगे, तो जो भी सम्मिधान में आपने ससकती करन करना है, जो भी जोड़ना है, जो भी घटाना है, वो कर सकते हैं, और अगर लोग इखटे नहीं होत सम्विधान की सकती लोगों में है और लोगों की सकती खटे होने में है इसलिए बावा साथ जैसे जो विद्वान है दुनिया के modern history के number one विद्वान वो ये कहते हैं कि organize organize का मतलब है सबको संग में रहना है संग्ठत नहीं होना है संग्ठन तो लाकों बनाए हुए है छोटे छोटे ये तो group है ये कोई organization नहीं है organization का मतलब है छोटे छोटे सारे टुकडे केंदर से जाके मिल जाएं केंदर में जाके मिल जाएं इखटे हो जाएं बिना किसी सर्थ के बिना किसी completion के तो नेता तो आपको इखटा होने देगा नहीं अगर नेता आपको इखटा देने चाहेता तो 70 साल में आपको सब इखटे होगे दे नेता तो तो तोड़ता है पहले एक संठन, फिर दो, फिर दो के चार, फिर चार के आठ, फिर आठ के सोल है और वो आपको कभी संग नहीं बनाने देगा, कभी नहीं खटाओने देगा मगर अगर अगर आपको जीतना है, आपको समधन बनाना है तो आप समण संग में आ जाएए, वीदर पीपल में आ जाएए, आकर देखिए वीदर पीपल कैसे काम करता है, एक वार आकर देखिए जिरूर अपने सवाल जवाब के साथ में, जो आपके सवालें वो लेके आईए, सबका जवाब मिलेगा, यहां बहुत लोग हैं आपके साथ इखटे हो जाएं तो समिधान बस सकता है, वरना समिधान नहीं बसता, धन्यवाद. अपके मेंता चर्ची आपके सकता है, एक वार आकर देखिए ऑपके साथ में, एक वार आपकेस में, जो आपके समिधान पहालें, आपके सरभวย साथ में? झाल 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 झाल